नमस्कार, आप लोगों का इस वीडियो क्लास में एक फिर से स्वागत करता हूं। साथियों, आज एक नए टॉपिक के साथ फिर से हाजिर हुआ हूं जो कि आपका करंट से जुड़ा हुआ है और करंट एकदम लेटेस्ट है। आपका ये साल भर चलने वाला है, ठीक है। ये टॉपिक जो है आप नोट्स बना सकते हैं, पीडीएफ अगर डाउनलोड करना चाहते हैं नीचे मैं लिंक दे दूंगा, टेलीग्राम के ग्रुप में डाल दूंगा, वहाँ से आप कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ों से आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो आइए फिर टॉपिक की ओर बढ़ते हैं बिना किसी देरी करे। ये टॉपिक जो है argentina में 140 मिलियन साल पहले डायनासोर के जीवाश्मों की खोज की घोषणा करता है। कौन? हमारा argentina. तो दो चार पॉइंट इससे जुड़े हुए हैं, दो चार पॉइंट जो है इसके बनते हैं। तो आइए नज़र डाल लेते हैं आपका argentina में जो जीवाश्म मिला है उससे जुड़ा हुआ देख लेते हैं। तो 1 मार्च 2021 को शोधकर्ताओं ने argentina में 140 मिलियन साल पहले डायनासोर के जीवाश्म की खोज की ये घोषणा करते हैं। इन्होंने कहा कि एक डायनासोर के अधूरे कंकाल के अवशेष argentina के दक्षिण में न्यूक्वेन शहर में खोजे गए हैं। argentina कहाँ है? आपका दक्षिण अफ्रीका महाद्वीप यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। दक्षिण अफ्रीका ये महाद्वीप है। दक्षिण अफ्रीका महाद्वीप के सबसे दक्षिण में चले जाएंगे तो एक देश मिलेगा जिसको हम कहते हैं argentina. argentina के भी दक्षिण में चले जाएंगे तो वहाँ पर एक छोटा सा शहर मिलेगा जिसको कहते हैं, क्या कहते हैं? न्यूक्वेंस। क्या कहते हैं? न्यूक्वेंस। में आपको दिखा दूँ, ये न्यूक्वेंस, ठीक है, argentina का। तो एक डायनासोर के अधूरे कंकाल के अवशेष argentina के दक्षिण क्षेत्र में न्यूक्वेंस शहर में ये खोजे गए हैं। यह जीवाश्म argentina के patagonian जंगल से संबंधित है, जो कि डायनासोर समूह के सबसे पुराने ज्ञात सदस्य हैं, जिन्हें टिटानोसोर कहा जाता है, जिन्हें पृथ्वी के इतिहास में सबसे बड़े और भूमि पर निवास करने वाले जो इसमें शामिल होते हैं। शोधकर्ताओं ने यह कहा है कि जीवाश्म ninjatitan नामक एक डायनासोर प्रजाति का प्रतिनिधित्व करते हैं जो 140 मिलियन साल पहले क्रेटिशियस अवधि के दौरान या काल के दौरान हमारी पृथ्वी पर रहा करते थे। और यहाँ पर जो शोधकर्ता है उन्होंने ये भी कहा, शोधकर्ताओं में कौन थे आपके निंजाटिनन की एक टिटानासोर के रूप में पहचान की है। किसकी? ninjatitan को एक टिटानासोर के रूप में पहचान की है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, क्लियर करते हैं पॉइंट इसी में ही। खोज की प्रमुख विशेषताएं देख लेते हैं। इस जो खोज की गई है इसकी छोटे मोटे पॉइंट इसमें हम क्लियर करते हैं। उसके बाद ये प्रेम करने वाला है, ये काटता नहीं है ये वाला डायनासोर, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे डायनासोर की प्रजातियां होती थी आपकी, मांसाहारी भी हुआ करते, शाकाहारी भी हुआ करते थे, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं। शोधकर्ताओं के अनुसार इस खोज में यह पता चलता है कि एक समूह के रूप में टिटानासोर के पूर्व अनुमान की तुलना में लंबे समय पूर्व से ये यहाँ पर मौजूद थे। इस अध्ययन के प्रमुख लेखक की अगर बात की जाए तो पाब्लो गैलिना, जो कि National Council for Scientific and Technical Research of Argentina या क्योनी सेट के प्रमुख शोधकर्ता हैं। इन्होंने कहा कि टिटानासोर्स की उपस्थिति दुनिया के विभिन्न हिस्सों में दर्ज है, लेकिन सबसे पुराने ज्ञात रिकॉर्ड इस खोज से कहीं अधिक जो है आधुनिक है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं इसी में ही।
निंजाटिनन एक बड़ा डायनासोर था जिसकी लंबाई लगभग 35 फीट थी, लेकिन यह बाद के टिटानासोर जैसे कि अर्जेंटीनासोरस ने बहुत छोटा था, जो लगभग 115 फीट यानी कि सिर्फ 35 मीटर तक ही लंबा था। शोधकर्ताओं के अनुसार पेटागोनिया में इस तरह के एक शुरुआती टिटानासोर की उपस्थिति इस सिद्धांत का समर्थन करती है कि टिटानासोर दक्षिणी गोलार्ध में उत्पन्न हुए थे। ठीक है, इस अध्ययन से ये निष्कर्ष निकालते हैं कि एमे गिनियाना नामक वैज्ञानिक पत्रिका में प्रकाशित हुए थे। इस अध्ययन के निष्कर्ष जो है एमे गिनियाना नामक वैज्ञानिक पत्रिका में क्या हुए थे, प्रकाशित हुए थे। आइए टिटानासोर्स के बारे में थोड़ी सी जानकारी लेते हैं। टिटानासोर है टाइटनासोर लंबी गर्दन वाले पौधे खाने वाले यानी सीधा सा मतलब शाकाहारी डायनासोर का एक विविध समूह था जो चार स्तंभ जैसे बड़े बड़े पैरों पर चलते थे। यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, यानी खंबे जितने क्या है आपके ये बड़े बड़े इनके पैर हुआ करते थे। ये डायनासोर के एक बहुत बड़े समूह का एक हिस्सा थे जिन्हें सोरोपोड्स कहा जाता था, जिसमें brontosaurus और diplodocus जैसे समान बॉडी डिजाइन वाले तथा अन्य डायनासोर शामिल थे जो कि जुरासिक काल के दौरान उत्तरी अमेरिका में रहा करते थे। यह जुरासिक काल के क्रेटियस पीरियड से पहले का समय हुआ करता था। टिटानोसोरियन लंबी गर्दन वाले सरोपोड्स के अंतिम जीव डायनासोर्स थे। इस समूह में पृथ्वी पर मौजूद कुछ सबसे बड़े भू प्राणी शामिल हैं, जैसे कि पेटागोटिटान। पेटागोटिटान में केवल 120 मिलियन से कम साल पहले टिटानासोर्स के बारे में हमें जानकारी मिलती है। ठीक है, तो इतना ही टॉपिक इसमें रखते हैं। इतने से उम्मीद है कि इससे जुड़े हुए जो है आप टॉपिक जो है कवर कर सकते हैं। इतनी जानकारी काफ़ी है इसमें। तो अगली वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद और वंदे मातरम।